सो हाय फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में और मेरा नाम है बबीता रावत। तो जैसा कि आपको पता है, मेरे pregnancy से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देती रहती हूँ। तो जो मेरे चैनल में न्यू है और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि बेल आइकन प्रेस करने से सारी नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती है। अगर आप बेल आइकन प्रेस नहीं करते तो नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुँच पाती है। तो जो आगे की बेबी है, pregnancy, डिलीवरी, जो भी इन्फॉर्मेशन मैं पोस्ट करती रहूँगी, सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच जाएगी। अगर आप सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दोगे तो आज मैं आपको बताऊँगी पानी से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मैं बताऊँगी, पानी के क्या क्या Benefits मिलते हैं pregnancy में। पानी पीना वैसे तो नॉर्मल नॉर्मल भी सबके लिए बहुत अच्छा होता है, इतने ज़्यादा Benefits है ना पानी पीने के, मतलब जितनी भी बीमारियाँ है ना हमारी उसको आधा ये कम कर देती है अगर आप रेगुलर पानी पीते हो। और pregnancy में तो उसका इतना ज़्यादा बेनिफिट रहता है पानी पीने का, क्योंकि मैंने खुद बहुत पानी पिया था अपनी pregnancy के दौरान, तो उसका बहुत ज़्यादा मुझे तो बहुत बेनिफिट मिला है, डिलीवरी में मिला है, pregnancy मेरी स्मूथ गई है टचवुड। तो मैं आपको सारे Benefits डिटेल में बताती हूँ और कैसे आपको पानी पीना, कितना पानी पीना, सब मैं आपको डिटेल में बताने जा रही हूँ। तो आप प्लीज़ पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा और इसको फॉलो भी कीजिएगा। जो भी अभी प्रेग्नेंट है, एक्सपेक्टेंट मॉम्स है, इसको फॉलो कीजिए तो आपको Benefits दिख जाएगा। तो जो सबसे पहले इसका बेनिफिट होता है वो जो आपने सुना ही होगा, उस टाइम पे एसिडिटी बहुत ज़्यादा होती है pregnancy में, हार्ट बर्न, ठीक है, डाइजेशन सिस्टम हमारा अच्छा नहीं रहता है pregnancy के दौरान, थोड़ा सा डाइजेशन अच्छा नहीं होता। तो इसके लिए अगर आप भरपूर पानी पियोगे तो आपका जो डाइजेशन है वो अच्छा हो जाएगा और एसिडिटी कम रहेगी। जो एसिडिटी प्रॉब्लम रहती है pregnancy में वो भी कम हो जाएगी अगर आप ज़्यादा पानी पीते हो pregnancy के दौरान, ठीक है। और सेकंड थिंग, जो Water होता है वो क्या करता है, जो ऑक्सीजन की सप्लाई है, जो इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स रहते हैं वो सारी सप्लाई वो क्या करता है, हमारे जो सेल्स और मेन ऑर्गन्स है वहाँ तक वो सप्लाई करता है pregnancy के दौरान। और जो बेबी तक है सारे न्यूट्रिएंट्स वो Water के थ्रू ही पहुँचते हैं, जैसा कि आपको पता ही होगा। तो जितना आप Water पियोगे तो उतने अच्छे न्यूट्रिएंट्स आपके बेबी तक पहुँचेंगे, तो इसलिए भी आपको पानी पीना बहुत जरूरी रहता है, ठीक है, ताकि सारे न्यूट्रिएंट्स बेबी तक पहुँच जाए। और थर्ड थिंग, एमनियोटिक फ्लूइड आपने सुना होगा, जो बेबी उसी से कवर रहता है, उस टाइम पे आपको पानी की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है बेबी की प्रोटेक्शन के लिए, एमनियोटिक फ्लूइड अगर आप सबने सुना होगा। तो उसके लिए क्या होता है, हमारी जो pregnancy के दौरान है Water की रिक्वायरमेंट ज़्यादा रहती है। अगर पानी कम होगा तो उससे बेबी को प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है। तो बेबी की प्रोटेक्शन के लिए भी आपको पानी पीना जरूरी है, क्योंकि बेबी को उस टाइम जो एमनियोटिक फ्लूइड से सराउंडेड रहता है तो उस टाइम Water की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा रहती है। तो इसलिए भी आपको पानी ज़्यादा पीना चाहिए ताकि बेबी भी प्रोटेक्ट रहे, ठीक है? और फोर्थ जैसे लास्ट जो ट्राइमेस्टर रहता है, उस टाइम पे क्या होता है, अगर Water लेवल कम हो जाता है, जैसा कि आपने सुना होगा बहुत बार तो Water की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा रहती है। अगर उस टाइम पे अगर आपका Water लेवल कम हो गया तो आपकी प्रीमेच्योर डिलीवरी की जो संभावना है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, आपके कॉन्ट्रेक्शंस बढ़ जाएँगे और जल्दी डिलीवरी होने का एक रिस्क रहता है अगर आपका उस टाइम पे Water लेवल कम हो गया थर्ड ट्राइमेस्टर थर्ड ट्राइमेस्टर में। तो इसलिए क्या करना चाहिए, आपको खूब पानी पीना चाहिए और पानी आपको कम से कम टू से थ्री लीटर, इतना मैंने पानी पिया था पूरी डिलीवरी में, टू से थ्री लीटर मिनिमम पानी आपको पीना है ताकि आपकी जो बॉडी है हाइड्रेटेड रहे, डिहाइड्रेटेड ना हो, ठीक है। और इसका एक और वो होता है, हमारी जो pregnancy है उस टाइम पे क्या होता है, हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा मेजर चेंजेस आते हैं, जैसा कि आपको पता है बहुत ज़्यादा चेंजेस आ जाते हैं, तो हमारी जो Water की रिक्वायरमेंट है pregnancy में और ज़्यादा बढ़ जाती है। जो नॉर्मल रहता है उससे ज़्यादा मतलब आपको पानी पीना चाहिए pregnancy में। जो चेंजेस आते हैं उसकी वजह से देखो आपको इनडाइजेशन प्रॉब्लम हो जाती है, एसिडिटी प्रॉब्लम हो जाती है और मॉर्निंग सिकनेस होती है जैसे ये, तो ये सबको ये पानी रिकवर करता है। अगर आप भरपूर पानी पियोगे तो ये सारे प्रॉब्लम्स आपको कम होगी, मॉर्निंग सिकनेस भी कम होगी, एसिडिटी भी कम होगी, ठीक है। तो इस तरह से आप देखेंगे तो पानी पीने के बहुत ज़्यादा Benefits होते हैं और डिलीवरी में भी ये हेल्प करता है। लास्ट टाइम पे जितना पानी लेवल आपका रहता है, Water लेवल पूरा भरपूर रहता है, तो डिलीवरी में भी ये हेल्प करता है। और एक और जो यूटीआई इन्फेक्शन आपने सुना होगा, यूटीआई प्रॉब्लम बहुत आ जाती है pregnancy में, तो यूटीआई के लिए भी डॉक्टर आपको क्या रिकमेंड करेंगे कि आप पानी खूब सारा पियो और खूब जितना पानी पियोगे उतनी जो है टॉक्सिन्स भी बाहर जाते हैं। तो यूटीआई प्रॉब्लम के लिए तो आपको पानी पीना ही पड़ता है। अगर आप पहले से ही पानी पियोगे तो आपको यूटीआई प्रॉब्लम नहीं होगी, इन्फेक्शन नहीं होगा pregnancy के दौरान। यूटीआई मुझे स्टार्टिंग में ये प्रॉब्लम आई थी, तो उसके बाद से तो मैंने बहुत पानी पिया था, तो यूटीआई मेरा थोड़ा सा वन वीक की मेडिसिन दी थी और बाकी मेरा पानी से ही उसके बाद दोबारा नहीं हुआ यूटीआई। तो ये प्रॉब्लम भी पानी से सॉल्व होती है। और उसके बाद जो एक्सेस सोडियम होता है वो Water के थ्रू हमारी बॉडी से बाहर आ जाता है। जैसे आप सूजन आती है पैरों, पैरों में pregnancy के दौरान, तो अगर आप पानी पियोगे तो जो एक्सेस सोडियम है वो बाहर चला जाएगा, तो आपके पैरों में सूजन भी नहीं आएगी और ये प्रॉब्लम भी आपकी कम रहेगी अगर आप पानी पियेंगे। और आपको थकान भी कम लगेगी, क्योंकि अगर आपकी बॉडी हाइड्रेटेड होती है तो आप एनर्जेटिक फील करते हो, और अगर आपका Water लेवल कम होता है तो आपको थकान भी ज़्यादा लगेगी, ठीक है। तो ये भी इसका बेनिफिट है पानी पीने से। और इसलिए आपको पानी पीना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उस टाइम पे वाटर लेवल आपको मेंटेन रखना बहुत ज़रूरी है। इससे आपके प्रीमेच्योर डिलीवरी से बच जाओगे, आपको थकान कम लगेगी, आप हेल्दी फील करोगे, आपके पैरों में सूजन नहीं आएगी। तो इतने सारे Benefits रहते हैं पानी पीने के। इसलिए जो भी प्रेग्नेंट एक्सपेक्टेंट मॉम्स हैं उनको मैं कहूँगी कि आप अपने जो वाटर का चेक रखें कि आप कितना पानी पी रहे हो दिन में, कम से कम थ्री लीटर पानी आप मिनिमम पिए। और मान लो अगर आप भूल जाते हो तो आप अलार्म लगाइए, अलार्म आप लगा मोबाइल पे लगा लीजिए, हर दो घंटे में आपको पानी पीना है। एवरी टू आवर्स आपको एक गिलास तो लेना ही चाहिए, एवरी टू आवर्स। तो इसके लिए आप अलार्म लगा लो अगर आपको याद नहीं रहता है तो हर टू आवर्स में आप थोड़ा थोड़ा पानी पीते रहे। और पानी पीने का तरीका क्या होता है, पानी आपको ऐसे नहीं कि पूरा ऐसे एक ही आप एक ही घूंट में पूरा पानी पी गए, वो बिल्कुल गलत गलत तरीका होता है पानी पीने का। तो पानी आपको घूंट घूंट करके एक एक सिप करके पी, पीना है, कंटिन्यू ऐसे नहीं कि एक ही फ्लो में पी गए, वो फिर डाइजेशन में प्रॉब्लम करता है। तो धीरे धीरे करके आपको पानी पीना है, उसका ये तरीका रहता है। और पानी आपको खाने से आधे घंटे पहले पीना है और आधे घंटे बाद, और खाने के तुरंत बाद तो पानी वैसे भी नहीं पीना चाहिए, और, और pregnancy में भी आपको खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना है। अगर पीना है तो आप खाने से आधा घंटे पहले पी लो या आधा घंटा वेट कर लो खाने के बाद, उसके बाद पानी पीना चाहिए। और वार्म वाटर आप वार्म वाटर मतलब हल्का गुनगुना पानी आप ले सकते हैं, ज़्यादा गर्म पानी pregnancy में नहीं पीना चाहिए क्योंकि होता गर्म चीज़ों को अवॉइड करते हैं pregnancy में। तो आप गुनगुना पानी पी लीजिए, उसके आपको Benefits भी मिलेंगे। तो इस तरह से पानी के मैंने सारे Benefits आपको बता दिए। और मैंने खुद थ्री लीटर पानी मैंने रेगुलर पिया है pregnancy में। स्टार्टिंग के दौर में थोड़ा कम पिया था तो यूटीआई प्रॉब्लम मेरी आ गई थी, उसके बाद मैंने रेगुलर पानी पिया है। बल्कि विंटर्स में थी मेरी जो डिलीवरी थी, उसके बावजूद मैं विंटर्स में भी थ्री थ्री लीटर मैं वाटर पी जाती थी। फिर उसके मुझे बहुत Benefits मिले हैं। और देखो इससे कॉन्स्टिपेशन प्रॉब्लम भी दूर होती है, क्योंकि अगर आप पानी भरपूर मात्रा में लोगे तो आपको कॉन्स्टिपेशन जो होती है ना pregnancy में प्रॉब्लम, वो भी नहीं होगी। तो ये कॉन्स्टिपेशन को भी दूर करता है। इतने Benefits है मैं क्या बताऊं, मतलब पानी पीने से आपको Benefits ही Benefits मिलेंगे, कोई लॉस नहीं होगा। तो सारी प्रॉब्लम्स को ये सॉल्व कर देगा और जो कॉम्प्लिकेशन आने वाली है तो उसको ये कम कर देता है। कॉम्प्लिकेशन को डिलीवरी में भी कॉम्प्लिकेशन कम आएगी अगर आप पानी भरपूर पियोगे तो। इसलिए थ्री लीटर पानी आप शुरू कर दीजिए आज से, जो एक्सपेक्टेंट मॉम्स है। और ये सब फॉलो करके देखिए तो आपको अभी मतलब वन मंथ में ही आपको डिफरेंस दिख जाएगा, जो आपकी प्रॉब्लम्स या कॉम्प्लिकेशन आ रही होगी, जो जो कुछ प्रॉब्लम्स फील हो रही होगी तो पानी पीते वो सारी दूर हो जाएगी। तो इसलिए आपको अपने वाटर लेवल को बढ़ा लेना चाहिए, वाटर कंजप्शन को बढ़ा लेना चाहिए, तो आप सारे Benefits ले पाओगे। तो ये थी मेरी सारी इन्फॉर्मेशन जो मैंने खुद भी ऑब्जर्व की है और जो मुझे पता है मैंने आपसे शेयर कर ली है। तो आज से आप पानी पीना शुरू कर दे जो भी एक्सपेक्टेड मॉम्स है और इसके Benefits ले pregnancy में and have a healthy and smooth delivery and thank you so much for watching my channel and मेरे साथ आप बने रहिए और और इन्फॉर्मेशन मैं लाती रहूँगी, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी आपके होंगे तो उससे रिलेटेड मैं वीडियोस लाती रहूँगी, तो इसलिए आप मेरे चैनल पर बने रहें। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका मेरी वीडियो देखने के लिए।